आज हम एक ऐसे ओस्दिय पौधेव फल की बात करेंगे जो ना एक फल है बलकि एक विसेश ओस्दिय पौधा भी है जिसको कमरक के नाम से जाना जाता है एवर हुआ कैरम बोला इसको कहते हैं और यह अकजेली डिसी फैमिली का है जैसा कि आप पिक्चर में देख पा रहे हैं इसका जो फ्रूट है इसको स्टार फ्रूट भी कहते हैं और यह है अरजुन के फ्रूट के जैसा भी दिखता है इसको कमरक के नाम से जाना जाता है इस औस्दिय पौधे के पत्र, फल वे इसका जो तना है, तने की जो बार्क है उसका इस्तिमाल किया जाता है यह लीवर और किड्नी के रिजुमनेशन में हेल्प करता है यंग एज में लगे हुए घुटने में चोट, 20 साल बाद, 25 साल बाद जब वो दुखता है तो उसके ट्रिट्मेंट के लिए इसका उप्योग किया जाता है इसका जो फल है, यह जब कच्ची अवस्ता में होता है, तो यह पित्त कारक होता है उसन वीरिये पिकरती होती है और पकने के बाद सीत वीरिये पिकरती हो जाती है जो कि पित्त का समन करती है यह वात, पित और कफ तीनों परकार के डिसॉडर्ज में उसके रेमेडियेशन में हेल्प करता है कफ और कोल्ड से प्रिवेंट करता है किड्नी स्टोन को ब्रेक करने में हेल्प करता है अब जैसे हम बता रहे थे कि गुटनों की लंबे समय से लगी हुई जो चोट है वो 20 साल बाद 25 साल बाद दुखती है इसके इसमें 20 ग्राम चावल लेके और एक लीटर इसके फ्रूट का जूस लेके उसमें खीर बनाए और स्वादनुसार उसमें आप मीठा और घी उसमें डाल सकते हैं और उसको खाने के बाद व्यक्ति को ढख कर सो जाना चाहिए एक या दो बार करने मातर से घुटनों का दर्द समाप्त हो जाता है एक पोलियूरिया की जो समस्या है वो भी आजकल व्यक्तियों में बहुत कॉमन पाई गई है और पोलियूरिया की जो समस्या है वो डायविटिक पेशेंट में भी होती है और इसके जो बार का पाउडर है वो glucose के level को blood में regulate रखता है, control करता है और यह विशेश रूप से diabetes और polyurea में कैसे कारे करती है इसका जो योग है वो 20 ग्राम healthy powder लेकर 1 ग्राम चाल ले लेजिए इसकी 1 kg चाल ले लेते हैं और 20 ग्राम healthy powder लेने के बाद इसको हम 32 गुना पानी में decoction बनाते हैं जब तक वो अपना एक बटे आठ रह जाता है इसके बाद उसमें हम 1 kg सहद मिलाते हैं 1 kg और 1 kg सहद मिलाने के बाद इसमें एक पाव धतकी के फूल जो वूड फोड या फूटी को इसका गया है जो fermentation में help करता है एक महिने के fermentation के लिए रखतेते हैं और उसके बाद उसको निकाल के 20 ग्राम चूने से बुझे हुए पानी के साथ बराबर मत्रम मिला कर लेना चाहिए जिसे पूरी उर्या की समस्या दूर होती है वे लीवर वे किड्नी की रिजुमनेशन में ये help करता है जैसे कि आप देख रहे हैं कितना सुन्दर ये एक श्रब है औकजलेडिसी फैमिली का है इसके अंदर पोटास्यम औकजलेट पाय जाता है जितने भी औकजलेट या टार्टरेट होते हैं वो बोड़ी से हैवी मेटल्स के एलिमनेशन में help करते हैं जनरली हम साग सबजी फल जो भी खाते हैं या सोईल या वाटर पोलुशन के माध्यम से हमारे अंदर हैवी मेटल्स की थोड़ी थोड़ी मात्रा जाती ही रहती है जिसके इम्मुनुटी सप्रेस होती है तो इम्मुनुटी के रि यह विभिन इम्मुनुटी के जो सप्रेस्ट पेशेंट होते हैं उनमें इम्मुनुटी को स्टिमुलेट करने के लिए पराने से पराने कॉंस्टिपेशन को रिमूव करने के लिए वाया स्टिमुलेशन ऑफ डाजेस्टिव सिस्टम और पिडिनी और लिवर रिजुमेश हाई बीपी के पेशेंट का यह बीपी भी डाउन करता है क्योंकि यह कोलेस्ट्रोल लेवल को डाउन करता है इस प्रेसे यह समगर रूप से मनुष्यों के चिकित सामें इस्तमाल किया जाता है यह हॉर्मोन्स को भी रेगुलेट करता है इसको इमीना गोग भी इमीना गोग के लिए यूज भी किया जाता है यह गलेक्टो गोग है पस्वों में दूद वर्धन के लिए भी इसका चारा की रूप में इसको फ्लाए जा सकता है यह सब बहुत ही सुन्दर इसके फ्रूट्स जैसे आप देख रहे हैं लगे हुए हैं सीजन में जब भी यह आए इसका सेवन करना चाहिए सीत वीर्य प्रकृत्ति है इसलिए धूप में बैठ कर करें तो बैठर होगा धन्यवाद